हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda for Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं दो बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam को लेकर। दूसरी अपडेट है इक्यावन हज़ार एक सौ बारह नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर। चुनावी आचार संहिता से पहले यूपी में नई शिक्षक भर्ती को लेकर, साथ ही साथ चुनावी लॉलीपॉप नहीं इस बार विज्ञापन के बारे में, इन दोनों ही मुद्दों पर डिटेल में बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी Online Adda for Study YouTube channel से मिलती रहे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अब कुछ ही समय के अंदर आप सभी के साथ एक बड़ा कहीं ना कहीं यहाँ पे कह सकते हैं विश्वासघात हो सकता है, या कह सकते हैं कि आपको झटका लग सकता है कि आपके राज्य के अंदर चुनावी आचार संहिता लग सकती है। अब ये चुनावी आचार संहिता आपके लिए विश्वासघात कैसे है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर नेताओं के चुनाव की बात हो तो तय समय पे हो जाते हैं, नेताओं के लिए चुनाव कराने हो तो बिल्कुल बहुत जल्द करा दिए जाते हैं, लेकिन जब एक बेरोजगार अभ्यर्थी बचपन से लेकर और अपनी ग्रेजुएशन, अपर ग्रेजुएशन यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन या इसके अलावा कुछ और डिग्री डिप्लोमा लेता है, उसके बाद भी उसको नौकरियों के लिए धरना करना पड़ता है, प्रदर्शन करना पड़ता है, तब जाकर के कहीं उसके लिए कोई भर्ती निकल पाती है और कभी-कभी तो वो भी नहीं निकलती है। तो ऐसे में जब चुनाव का समय आता है तो सरकारें पूरी एक्टिव दिखाई देती हैं, लेकिन जब समय आता है भर्तियों को लेकर तो पता नहीं कौन से बिल में चले जाते हैं। इन्हीं तमाम बातों को लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से दो बड़े प्रयास किए जा रहे हैं। पहला प्रयास है आचार संहिता से पहले यूपी में नई शिक्षक भर्तियों को शुरू करने को लेकर, जिसमें पहली मांग है उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन को लेकर। ये धरना प्रदर्शन काफ़ी लंबे समय से लखनऊ इको गार्डन में चल रहा है। अभ्यर्थियों की मांग ये है कि अगर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन चुनावी आचार संहिता से पहले नहीं आया तो इस बार कहीं ना कहीं अभ्यर्थी सरकार का विरोध करेंगे। छात्रों का कहना यह है कि इस बार कोई भी चुनावी लॉलीपॉप नहीं चलेगा, शिक्षक भर्ती का विज्ञापन निकालना पड़ेगा, जिससे कि जो भी अभ्यर्थी इको गार्डन में बैठे हुए हैं अपनी मांगों को लेकर, उनकी जो मांगें हैं वो पूरी हो, हो सकें। और ये धरना प्रदर्शन तीन फरवरी से शुरू हुआ था और अभी तक चल रहा है। दूसरा धरना प्रदर्शन है जो कि है यूपी की टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर, उसके बारे में आज ही के समाचार पत्रों में जानकारी भी दी गई है। आचार संहिता लागू हुई तो फंस जाएगा नया शिक्षा सेवा चयन आयोग। अभ्यर्थियों का कहना यह है कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के सदस्य और अध्यक्ष की जो नियुक्ति की प्रक्रिया है वो अभी तक पूरी नहीं हुई है और लोकसभा चुनाव की अगर अधिसूचना जारी हो गई तो ऐसे में ये जो प्रोसेस है वो पूरे तरीके से लटक जाएगा और जिसके लटक जाने की वजह से दो भर्तियां जिसका नाम है टीजीटी पीजीटी, इसके अलावा शासकीय सहायता प्राप्त असिस्टेंट प्रोफेसर की शिक्षक भर्ती, जिनके लिए विज्ञापन 2022 में निकाले गए थे लेकिन अभी तक इनकी परीक्षा नहीं करवाई गई है। और ऐसे में हाल ही में निदेशालयों के सूत्रों के माध्यम से बताया गया था कि जो आवेदन लिए गए थे वो प्रोसेस कंप्लीट हो गया है, अध्यक्ष और बारह सदस्यों की नियुक्ति के संबंधी जो आदेश है वो जारी होना बाकी है।
अभ्यर्थी चाहते हैं कि आचार संहिता लागू होने से पहले ही ये जो प्रक्रिया है वो पूरी कर ली जाए, जिससे कि नए आयोग के सक्रिय होते ही लंबित जो परीक्षाएं वो करवाई जा सकें। लेकिन क्या ये होगा कि नहीं, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। इसीलिए आप सभी को एकजुट होकर चुनावी आचार संहिता से पहले सरकार के ऊपर दबाव बनाने की आवश्यकता है। अब फैसला आपको करना है कि आप किसके लिए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दो अलग-अलग धरना प्रदर्शन है। एक आप सभी की टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर है और दूसरा जो आप सभी के लिए पीआरटी के लिए है, यानी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। और दोनों ही अभ्यर्थियों की मांग बिल्कुल जायज़ है कि अगर चुनावी आचार संहिता लागू हो गई तो ना फिर टीजीटी पीजीटी की परीक्षा होगी और ना ही प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि इस मामले को लेकर सपोर्ट और समर्थन करें, जिससे कि इस बार सरकार कोई चुनावी लॉलीपॉप न दे, सीधा विज्ञापन जारी करे और जो भर्तियां लटकी हैं उनकी परीक्षाएं कराई जाएं। अगर आप भी सहमत हैं तो इस वीडियो को अभ्यर्थियों के साथ और भी शेयर कर दें, जिससे कि वो भी अपने मांगों को लेकर जागरूक हों। तमाम रियल ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। Thank you for watching this video.